All right guys, so my name is Mayank and आज इस वीडियो के अंदर हम लोग स्टार्ट करते हैं लीगल मैक्सिज्म के बारे में, ठीक है। तो जब आप देखते हो ना लीगल मैक्सिज्म, जब भी आप बुक में पढ़ते हो तो हम डर जाते हैं एंड हमें लगता है कि यार ये बहुत टफ है, तो छोड़ देते हैं, इस टॉपिक को लीव कर देते हैं, हमसे नहीं होगा, ठीक है। तो ऐसी वाली फीलिंग आती है अंदर से ही जब भी हम लीगल मैक्सिज्म को पढ़ते हैं, बिकॉज इतने टफ टफ नेम्स होते हैं उनके। तो सबसे पहले तो हमें डरना नहीं है बिल्कुल भी लीगल मैक्सिज्म से। They are easy, I will not say very easy, but हाँ अगर आप लोग ध्यान से पढ़ोगे देन आप क्वेश्चंस तो सोल्व कर ही सकते हो। एंड अगर आपने पास्ट ईयर के पे-, पेपर्स देखे हैं ड्यू के, देन आपको पता होगा कि लगभग दो से तीन क्वेश्चंस तो ड्यू पूछता ही है लीगल मैक्सिज्म से, जिसका मतलब हो गया करीब बारह नंबर, ठीक है। तो बारह नंबर वेस्ट क्यों करवाए अपने, अगर हम थोड़े से एफर्ट्स डाल के इनको सॉल्व कर सकते हैं। तो इसी के साथ तब हम स्टार्ट करते हैं लीगल मैक्सिज्म के बारे में, ठीक है गाइज। एंड हाँ एक बात और, ये जो लीगल मैक्सिज्म होती हैं इनके जो मतलब होते हैं जनरली वो क्या होते हैं, इंग्लिश से ही रिलेटेड होते हैं, इंग्लिश से ही मीनिंग इनके निकलते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, इनके मीनिंग खुद से डेराइव करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो हो जाता है, आप देखो वीडियोस को, मैंने कुछ इंपॉर्टेंट जो कि सबसे इंपॉर्टेंट लीगल मैक्सिज्म है, दे आर अनलिमिटेड। जब भी आप अपनी यूनिवर्सल या फिर सिंगल्स की बुक में देखोगे तो दे आर अनलिमिटेड, पता ही नहीं चलेगा कहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं कहाँ पर ख़त्म हो रहे हैं, ठीक है। तो जितने मैं बता रहा हूँ वीडियो के अंदर उतने एटलीस्ट कर लो एंड इन्हीं को दो चार बार अच्छे से रिवाइज करो, आपके जो क्वेश्चंस हैं एग्जाम में वो हो जाएंगे, ठीक है। तो उसके साथ अब स्टार्ट करते हैं हमारे फर्स्ट लीगल मैक्सिज्म से, इट इज़ इग्नोरेंशिया फैक्टी एग्जॉस्ट। अब ये जो इग्नोरेंशिया है इसका मतलब होता है इग्नोरेंस, ठीक है, इग्नोरेंस। देखो अब आप खुद देखो, जो इनके इंग्लिश मीनिंग है एंड जो इनके लेटिन मीनिंग है वो कहीं ना कहीं मैच करेंगे। इग्नोरेंटिया का मतलब हो गया इग्नोरेंस, फैक्टी का मतलब हो गया फैक्ट एंड एक्सक्यूज्ड का मतलब हो गया एक्सक्यूज, ठीक है, इग्नोरेंस एंड एक्सक्यूज। तो अब जब हम इसका मीनिंग निकालेंगे पूरे सेंटेंस का, तो हम इसको बोल सकते हैं कि ignorance of fact can be excused, ठीक है। यही तो मीनिंग हुआ इसका, ignorance of fact can be excused. तो इस तरीके से हमने इसका मीनिंग डेराइव किया थोड़े से कॉमन सेंस के थ्रू, ठीक है। अब एक सेकंड मैक्सिज्म जो कि इसी का पार्ट है वो है हमारी इग्नोरेंशिया ज्यूरिस नॉन एक्सक्यूज्ड। अब जहाँ पर भी ये ज्यूरिस वर्ड आएगा ना, ज्यूरिस, इसके नीचे लाइन खींच करके आप लिख लो, जहाँ पर भी ज्यूरिस शब्द आएगा उसका मतलब होगा लॉ राइट, जस्टिस, ठीक है। तीन मीनिंग इसके हो सकते हैं, डिपेंड करता है सेंटेंस कहाँ पर ये आ रहा है। लॉ, राइट, जस्टिस। तो जब आप ऑप्शंस देखेंगे, ठीक है, तो ये जो क्वेश्चंस होते हैं लीगल मैक्सिज्म के, ये ऑप्शंस की मदद से ही आप सोल्व कर पाओगे, अदरवाइज तो काफ़ी डिफिकल्ट पड़ेंगे, ठीक है। तो आप लोग, आप लोग ऑप्शंस देखना, तो law, right and justice, juris शब्द के तीन मीनिंग होते हैं, ठीक है। उसके बाद जो आता है नॉन, नॉन जो शब्द होता है उसका कहीं ना कहीं नेगेटिव मीनिंग आता है, उसका मतलब आता है नहीं, यानी कि हिंदी में बोल रहा हूँ मैं नहीं, यानी कि इसका एक नेगेटिव मीनिंग होता है। एंड दिस नॉन शब्द इज एन एक्सेप्शनल, ठीक है। नॉन जनरली लीगल मैक्सिज्म में आता नहीं है, ना कहीं आ रहा है तो that is exceptional and it is in the negative sense. आप ये ध्यान रखो कि कहीं पर भी अगर नॉन आता है तो it is in the negative sense, ठीक है। तो अब इसका हम देखते हैं, इग्नोरेंशिया का मतलब इग्नोरेंस, ज्यूरिस का मतलब मैंने आपको बता ही दिया, तीन शब्द हमारे, एंड एक्सक्यूज्ड का मतलब होता है एक्सक्यूज। तो अब हम इसका पूरा मीनिंग निकालेंगे तो यह हो जाएगा हमारा ignorance of law can not be excused, ठीक है। तो जब हमने पहले बोला था वो था ignorance of fact can be excused but ignorance of law can not be excused. अब इसको एक एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं पूरी मैक्सिज्म को। आप कार में कहीं जा रहे हो एंड आपको पुलिस ने रोक लिया एंड वो आपकी चेकिंग करते हैं कार की, एंड दे फाउंड कि आपकी जो कार है उसमें कुछ ऐसा सामान है जो कि वहाँ पर नहीं होना चाहिए, ठीक है। कुछ भी हो सकता है प्रोहिबिटेड सामान जो कि कार के अंदर नहीं आना चाहिए। तो आप बोल सकते हो कि मेरे को तो इस बारे में कोई जानकारी नहीं थी, I was not aware about this. So this is the ignorance of fact कि you are not aware about the fact कि आपके कार के अंदर वो मटेरियल है। तो you can always take this as a defence. Second, आपने सीट बेल्ट नहीं लगा रखी, तो this is the violation of law, ठीक है। मोटर व्हीकल्स एक्ट के अंदर आपको पता है कि ये एक लॉ है कि अगर आप सीट बेल्ट नहीं लगाओगे then you are basically violating a law. तो ignorance of law can not be excused, वहाँ पर आपको फाइन पे करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो this is the ignorance of fact can be excused but the ignorance of law can not be excused, ठीक है। तो यह थी हमारी पहली मैक्सिज्म, हमने अच्छे से इसको समझ लिया, ठीक। अब हम सेकंड मैक्सिज्म को समझते हैं, लेकिन उससे पहले कुछ टर्म्स हैं हमारी, हम उनको देखेंगे। पहला ये आती है एक्टस रिया एंड मेंस रिया, ठीक है। आपने काफ़ी बार देखा होगा मेंस रिया, ये वाले शब्द जो आते हैं, यहाँ पर जो रिया या फिर रियस होता है इसका मतलब होता है गिल्ट या फिर गिल्टी, ठीक है। ये जो रिया या फिर रियस शब्द है इनका मतलब होता है गिल्ट या फिर गिल्टी। एंड एक्टस का मतलब होता है एक्ट यानी कि एक्शन, एंड मेंस का मतलब यहाँ पर होता है माइंड, ठीक है। तो आई होप आप लोग कहीं कॉपी पे लिख रहे होंगे इन सबको, ठीक है। तो लिखते रहना इनको साथ के साथ, अच्छे से रिवाइज हो जाएगा आपका।
तो एक्टस का मतलब होता है एक्ट, मेंस का मतलब होता है माइंड, एंड रिया या फिर रियस का मतलब होता है गिल्ट या फिर गिल्टी। तो एक्टस रियस का मतलब होता है guilty act and mens rea का मतलब होता है गिल्टी माइंड। अब हमारी मैक्सिज्म को देखते हैं। एक्टस नॉन फैसिट रियम निसी मेंस सिट रिया। काफ़ी बड़ी सी मैक्सिज्म हो गई ना, ठीक है। तो एक्टस का मतलब मैंने बता दिया एक्ट, नॉन का मतलब होता है नहीं, that is in the negative sense. Reum का मतलब भी हमें पता है क्या होता है, ठीक है। तो रियम, रियस, रिया सभी का एक मतलब होता है गिल्ट या फिर गिल्टी। मेंस का मतलब हमें पता है माइंड, रिया का मतलब भी अगेन गिल्ट या फिर गिल्टी। तो हमें बेसिक बेसिक चीज़ों का मतलब समझ आ रहा है, ठीक है। तो अब इसका जो मतलब है वो मैं आपको बता दूं, इस मैक्सिज्म का मतलब होता है the act itself does not make a man guilty until his intentions were so. मतलब कि जब तक किसी इंसान, मतलब मैं बोलूँ तो सिर्फ गिल्टी एक्ट से कुछ नहीं होता जब तक उस गिल्टी एक्ट के पीछे गिल्टी इंटेंशन ना हो, ठीक है। आप इसको इस एग्जांपल के मदद से समझिए कि आप जंगल में जाते हैं शिकार करने एंड आपने गोली चला दी, ठीक। आपको लगा कि वहाँ पर झाड़ियों में हिरन है एंड आपने गोली चलाई, एंड तब जब आप वहाँ पर चेक करने गए देन तब आपने पाया कि अरे मैंने तो एक इंसान को शूट कर दिया, एक ह्यूमन बीइंग को शूट कर दिया। तो क्या आपकी यहाँ पर उस इंसान को मारने की कोई इंटेंशन थी? क्या आपका माइंड गिल्टी था? नहीं। तो अब आप यहाँ पर इस मैक्सिज्म का डिफेंस ले सकते हैं। वाई? बिकॉज आपकी कोई इंटेंशन नहीं थी उस व्यक्ति को मारने की, ये तो सिर्फ आपका एक्ट गिल्टी है, ठीक है। तो this is your guilty act but your intentions were not guilty. तो अब थर्ड हमारी मैक्सिज्म वो है उबी जस इबी रेमेडियम, ठीक है। उबी जस इबी रेमेडियम। अब सबसे पहले इस जस का मतलब समझो। जस देखो मैंने पहले भी बताया था, जहाँ पर भी जस या फिर जुरी इस टाइप के शब्द आते हैं उनका मतलब होता है लॉ, राइट, जस्टिस, ठीक है। लॉ, राइट, जस्टिस, वो आप ऑप्शंस देखेंगे आपको समझ आ जाएगा। एंड रेमेडियम का मतलब होता है रेमेडी। तो अब आप खुद देखो कि ये जो रेमेडियम है इसका हमें मतलब नहीं पता था, लेकिन इसका जो एक इंग्लिश शब्द है वो है रेमेडी। तो कहीं ना कहीं मिलता जुलता सा है ना रेमेडियम, रेमेडी। तो इस तरीके से अगर आपकी कोई ऐसी मैक्सिज्म भी आ जाती है जो आपने पहले नहीं पढ़ी तो आप उसको ट्राई करना कि आप उसका मतलब निकाल सको एंड ऑप्शंस को चेक करना, ठीक है। तो काफ़ी टाइम क्या होता है क्वेश्चन सोल्व हो जाते हैं हमसे, तो बिना टेंशन के आराम से सोल्व करना एक बार क्वेश्चंस को। अब इसका देख, एंड ये जो O B and A B होते हैं ये होते हैं यहाँ वहाँ, जैसे हम हिंदी में हिंदी में बोल देते हैं ना यहाँ वहाँ, इंग्लिश में बोलते हैं हेयर देयर, ऐसे ही उबी ईबी।
तो इसका मतलब होता है where there is a right there is a remedy. अगर कहीं पर एक राइट है तो उसकी एक रेमेडी होगी ही होगी। This is must कि if there is a right there is a remedy. तो इसको आप लोग ध्यान रखना। फॉर एग्जांपल मैंने बोला कि जितने भी आपके फंडामेंटल राइट हैं वो आपके राइट हैं, तो अगर वो राइट वायलेट होते हैं तो उनकी रेमेडी तो होती है ना, रिट्स होती हैं आपके आर्टिकल 32 के अंदर, आर्टिकल 226 के अंदर। तो इसी तरीके से होता है कि जहाँ पर भी कोई राइट होगा वहाँ पर कोई ना कोई रेमेडी होगी ही होगी। अब नेक्स्ट फोर्थ हमारी आती है डिफेमेशन, ठीक है। तो डिफेमेशन का मतलब होता है harming the reputation of somebody. किसी की जो इमेज है हम उसको कम कर रहे हैं, उसकी इमेज, उसकी छवि गिरा रहे हैं किसी व्यक्ति की, ठीक है। तो इसको बोला जाता है डिफेमेशन। एंड डिफेमेशन दो टाइप से करी जाती है। पहली बोलकर, मैं आपकी इमेज को बोलकर गिरा सकता हूँ आपके बारे में गलत गलत बातें करके। सेकंड, मैं कहीं लिखकर, मतलब प्रिंट मीडिया में छपवा कर या फिर पोस्टर्स को दीवार पे छपवा कर इन द रिटन फॉर्मेट में मैं आपकी इमेज को क्या कर सकता हूँ, स्कैंडलाइज कर सकता हूँ, ठीक है। तो there are two ways to defame somebody, first by spoken words, second by written. तो जो स्पोकन वाला होता है हम उसको बोलते हैं स्लैंडर, ठीक है, S L A N D E R, slander. And जो सेकंड होता है हमारा रिटन वाला, उसको हम बोलते हैं libel, L I B E L, libel, ठीक है। तो ये लेटिन वर्ड्स होते हैं मैक्सिज्म, इनको याद रखना। कई बार पूछ लेता है कि स्लेंडर का मतलब क्या होता है या फिर लाइबल का मतलब क्या होता है। तो these are basically types of uh these are types of defamation, ठीक है, तो याद रखना। अब नेक्स्ट फाइव हम बात करते हैं जजमेंट की। जब भी कोई सुप्रीम कोर्ट या फिर हाई कोर्ट किसी भी जुडिशरी की एक जजमेंट आती है तो उस जजमेंट के तीन पार्ट होते हैं। पहला stare decisis, second ratio decidendi and third obiter dicta. अब ये जो फर्स्ट वाला पार्ट होता है स्टेयर डिसाइसिस, ये होता है जो कि हर किसी को पता होता है, कॉमन पब्लिक को पता होता है। जैसे कि आप न्यूज़पेपर पढ़ोगे तो जो फर्स्ट हेडिंग छप कर आती है उसी को बोलते हैं हम स्टेयर डिसाइसिस, यानी कि यह वह पार्ट होता है जजमेंट का which is known by everybody, common man, हर किसी को पता होता है। सेकंड आता है हमारा रेशियो डिसाइडेंट। अब ये जो रेशियो डिसाइडेंट होता है ये क्या होता है, this is basically reasoning used in the judgment. अब कोर्ट ने अपनी जजमेंट सुनाते वक्त जिन जिन रीजनिंग का, जिन जिन पॉइंट्स का, लॉजिक्स का यूज़ किया है उसी को बोलते हैं हम रेशियो डिसेंडेंट, ठीक है। एंड द थर्ड होता है हमारा, वो होता है obiter dicta, and this is the personal opinion of जजेस। ये लीगली एनफोर्सेबल नहीं होता, ये सिर्फ पर्सनल, ठीक है। तो this is not of a binding nature, this is the personal opinion of जजेस, ठीक है। तो एक जजमेंट के तीन पार्ट्स होते हैं, stare decisis, ratio decidendi and obiter dicta. आप इनको भी ध्यान से आराम से एक बार देख लेंगे। अब जो हमारी दो मैक्सिज्म आने वाली है नेक्स्ट, वो हमारी Constitutional Law से जुड़ी हुई है, ठीक है। आर्टिकल 20 के अंदर जब आप पढ़ेंगे तो ये दोनों ही मैक्सिज्म आपको वहाँ मिल जाएंगी। पहली, नेमो डेप्थ बिस वैक्सारी। नेमो का मतलब होता है नोबडी। अगर कहीं पर भी आपको नेमो लिखा हुआ मिलता है तो आप तुरंत समझ जाना कि इसका मतलब है नोबडी। बिस का मतलब होता है ट्वाइस, यानी कि दो बार। बिस, बिस को आप ऐसे याद रखें, बाई बिस ट्वाइस, ठीक है। एंड वैक्सारी का मतलब होता है वैक्स, यानी कि हैरेसमेंट। तो अब आप इन तीनों को जब कंबाइन करके इसका मतलब निकालेंगे तो इसका मतलब निकलेगा कि nobody should be twice punished for one and the same crime, ठीक है। And this is the doctrine of double jeopardy. यही तो है हमारी डॉक्ट्राइन ऑफ डबल जियोपार्डी कि किसी एक व्यक्ति को एक ही क्राइम के लिए दो बार आप कन्विक्ट नहीं कर सकते। वही अंधा कानून में भी इसी को दिखाया गया है, अमिताभ बच्चन वाली जो मूवी है अंधा कानून, उसमें भी same doctrine of double jeopardy को ही शो किया गया है, ठीक है। तो this is under article 20 of the constitution, ठीक है। तो अच्छी, काफ़ी अच्छी लीगल मैक्सिज्म है, इसको आ सकती है एग्जाम के अंदर। Next, and this is also in the article 20 of the constitution, nemo tenetur saepism accusare. Nemo आ गया ना, नेमो, नेमो का मतलब नोबडी, एक्यूसेर का मतलब होता है एक्सक्यू-, एक्यूज्ड, ठीक है। तो this is basically right against self incrimination. वही आर्टिकल 20 का प्रिंसिपल भी यही बोलता है कि nobody has to accused himself, ठीक है। तो आप आर्टिकल 20 जब पढ़ेंगे तो ये दोनों ही मैक्सिज्म आपको वहाँ पर मिल जाएंगी। नेक्स्ट जो हमारी मैक्सिज्म है वो है हमारे लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट से related, void ab initio. Void ab initio, and you will find this maxim many a times in many of the test series and in the law faculty exam. ये काफ़ी बार पूछी जाती है, वॉइड एब इनिशियो। ये जो इनिशियो है, इनिशियो का मतलब होता है इनिशियल, यानी कि स्टार्टिंग, बिगिनिंग, ठीक। तो इसका मतलब होता है void from its very beginning, यानी कि ये तो शुरुआत होते ही वॉइड है। ऐसा कोई कॉन्ट्रैक्ट जो कि स्टार्टिंग से ही वॉइड है, ठीक है, वो जिस दिन से साइन हुआ था उस पल से ही वो कॉन्ट्रैक्ट वॉइड है। It is void ab initio, मैं बोलूँगा कि it is void ab initio, ठीक है। तो this is something which you have to remember. अब जो हमारी नेक्स्ट मैक्सिज्म है ये है हमारी Administrative Law से जुड़ी हुई, and this is again very very important. ये है audi alteram partem. Audi alteram partem. Audi का मतलब होता है, ओ, आप ओडी का मतलब ऐसे याद रखेंगे, ओडी ऑडियो यानी कि टू हियर, इसका मतलब होता है टू हियर, ठीक है। एंड अल्ट्रम का मतलब होता है अल्टरनेट, एंड पार्टम का मतलब होता है पार्टी, यानी कि no man should be left unheard, यानी कि आप किसी को भी बिना सुने अपनी जजमेंट नहीं दे सकते। एटलीस्ट आपको दोनों पार्टीज को तो सुनना ही पड़ेगा, ठीक है। To hear, alternate and party. तो इसका मतलब यही हो गया कि you have to listen to the both of the sides, ठीक है। तो आप सिर्फ एक पार्टी को सुनकर अपनी जजमेंट्स नहीं दे सकते, आपको दोनों ही पार्टीज़ को सुनना पड़ेगा पहले, एंड तभी आप अपनी कोई जजमेंट दोगे। तो this is basically the Maxim which is based on the administrative laws. Second हमारी Administrative Laws में जो Maxim है वो है nemo dat esse judex in propria sua causa। ठीक है, काफ़ी बड़ा हो गया, काफ़ी कॉम्प्लेक्स लग रहा है, but this is not a very complex thing, it is an easy thing and this is based upon the principle of natural justice. Nemo का मतलब होता है नोबडी, ज्यूडेक्स का मतलब होता है जज। देखो ज्यूडेक्स जज मिलता मिलता सा नाम। सुआ, सुआ जो है इसका मतलब होता है सुओ मोटो, यानी कि खुद से, सेल्फ। ठीक है, तो अब इसका जो मतलब होता है वो होता है no person can be a जज इन his own case, यानी कि कोई भी व्यक्ति अपने ही केस के अंदर जज नहीं हो सकता। एंड अगर ऐसा होता है तो this is against the principle of natural justice. अब नेक्स्ट जो हमारी Maxim है वो है res ipsa loquitur, ipso facto and prima facie. ये जो मैंने तीन Maxim बोल दी ये कहीं ना कहीं सेम है, ये इसी सेम कॉन्टेक्स्ट के अंदर ही यूज़ करी जाती हैं। ठीक है, मीनिंग थोड़े डिफरेंट हो सकते हैं बट कॉन्टेक्स्ट सेम होता है इनका। समझते हैं कैसे। रेस इप्सा लोक्यूटर, इसका मतलब होता है the thing speaks for itself. अब ये तो आपको याद ही रखनी पड़ेंगी because ये ऐसे समझ नहीं आएंगी। ठीक है, तो आप दो तीन बार इनको पढ़ेंगे then आप इनको अच्छे से मेमोराइज़ कर सकते हैं, बट यार ये इम्पोर्टेंट है इसी वजह से आपको बता रहा हूँ। ठीक है, तो प्लीज़ इनको छोड़ के मत जाना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इप्सा लोक्यूटर, इसका मतलब होता है the thing speak for itself, यानी कि चीज़ें अपने बारे में खुद बयां करती हैं। फॉर एग्जांपल आप किसी ऐसे क्राइम सीन पे गए जहां आपको देखकर ही पता चल रहा है कि क्या हुआ होगा। ठीक है, आप पूरी सिचुएशन समझ पा रहे हैं सिर्फ चीज़ों को देखकर, चीज़ें बिखरी हुई हैं इस तरीके से, आपको खुद पता चल रहा है कि यहाँ पर अभी क्या हुआ होगा। ठीक है, तो this is called as the thing speak for itself, res ipsa loquitur. Second आता है इप्सो फैक्टो, इसका मतलब होता है by the very fact. And third आता है प्राइम फेसाई, इसका मतलब होता है on the face of. Well, ऐसे ही काफ़ी सारी डॉक्ट्राइन हमारी और हैं, एक जैसा हो गई habeas corpus and this is a writ. Habeas corpus इसका मतलब होता है to to present a body of, corpus का मतलब होता है बॉडी, हैबिस का मतलब होता है प्रेजेंट करना। ठीक है, तो टू प्रेजेंट अ बॉडी। फिर ऐसी आती है क्यो वारंटो, क्यो का मतलब वाट, वारंटो का मतलब अथॉरिटी, यानी कि बाय what authority. एक होता है एमिकस क्यूरे, एंड ये काफ़ी बार आ जाती है फैकल्टी एग्जाम में भी इसको पूछा गया है एमिकस क्यूरे, इसका मतलब होता है friend of the court, and ये तो न्यूज़पेपर में भी काफ़ी बार यूज़ करी जाती है ये वाली Maxim, friend of the court. एक आता है रेस जुडिकाटा, रेस जुडिकाटा, जुडिकाटा का मतलब होता है केस, इसका मतलब होता है कि case has already been decided, case पहले ही सुना जा चुका है। ठीक है, एक होता है सब जुडाइस, जुडाइस का मतलब अगेन केस, सब जुडाइस का मतलब होता है case is still under consideration, यानी कि केस अभी चल रहा है। ठीक है, उसको अभी डिसाइड नहीं किया गया है।
एंड लास्ट एंड इसको ध्यान रखना, ये भी इम्पोर्टेंट ही है हमारे, तो बोला जाता है डेलिक्वेंसी डोली इन, एक होता है डेलिक्वेंसी, डेलिक्वेंसी का, डेली का मतलब होता है बेबी, छोटा बच्चा, ठीक है। तो इसका मतलब होता है डेलिक्वेंसी का crime which are committed by juvenile, juvenile मतलब below, below the, below sixteen years of age, ठीक है। एंड एक होता है डोली इनकैपेक्स, डोली का मतलब होता है बेबी, छोटा बच्चा, इनकैपेक्स का मतलब होता है इनकैपेसिटी, यानी कि उसकी कैपेसिटी ही नहीं है। मतलब हम ये समझते हैं इंडियन क्रिमिनल लॉ के according a child which is below seven years of age can not commit any crime, doli incapax, ठीक है। तो ये थी हमारी कुछ इंपॉर्टेंट मैक्सिज्म। ऐसी और भी काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट मैक्सिज्म हैं जिसको आप अपनी किसी भी बुक के अंदर पढ़ सकते हैं। इनका जो मीनिंग है, इंग्लिश मीनिंग, आप उसको फाइंड आउट करने की कोशिश कीजिए एंड उसके बाद आप लोग पहले ऑप्शंस को देखिए एंड तब एक क्वेश्चन को सोल्व कीजिए, ठीक है। क्वेश्चन सोल्व करने से पहले आप लोग ऑप्शंस को एक बार ज़रूर पढ़ें ताकि आपको एक फेयर आइडिया हो सके कि क्या आपसे क्वेश्चन डिमांड करता है, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो then please subscribe to the channel and hit the bell icon so that you will not miss any of the future update. इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, see you, bye bye.